आज मैं आप सबके लिए पफ पेस्ट्री जैसी samosa की रेसिपी लाई हूँ। नॉर्मली पफ पेस्ट्री बनाना बहुत ही टाइम कंज्यूम वाला काम होता है और बहुत सारा बटर यूज़ होता है। आज हम बिना बटर यूज़ किए इसे बनाएंगे और बहुत जल्दी भी बन जाएगी। मैंने इसे डीप फ्राई किया है, बहुत ही क्रंची और एकदम लेयर्स के साथ बनी है। आप चाहे तो इसे बेक भी कर सकते हैं। बेक करने का तरीका भी वीडियो में मैं बता रखी हूँ, तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और ये samosa को देखिए कितनी अच्छी लेयर्स है और कितनी क्रिस्पी बनी है, एकदम puff pastry जैसी जो खारी मिलता है बाहर, बिल्कुल वैसा है। तो चलिए आज की रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। Hi friends, welcome back to my channel Sony's kitchen. यहाँ पर आप देखेंगे अपनी मनपसंद की स्वादिष्ट रेसिपीज़। तो देर किस बात की, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। वीडियो देखने के बाद रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। सबसे पहले आटा गूंथ लेते हैं। एक बड़ी वाली बोल में लेंगे एक कप मैदा। आप एक कप गेहूं का आटा भी ले सकते हैं या फिर आधा मैदा आधा गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। स्वाद के अनुसार थोड़ी सी नमक डालेंगे और मोन लगाने के लिए इसमें डालेंगे चार छोटे चम्मच घी। आप घी अगर बड़ी वाली चम्मच में लेते तो दो ही चम्मच डालें, छोटी वाली चम्मच में चार छोटे चम्मच डालना है। इससे ज़्यादा घी नहीं डालना है। ज़्यादा घी डालेंगे तो एकदम से समोसे टूटने लगेंगे, तो ये ध्यान में रखें। अब हम इसमें फ्लेवर के लिए डालेंगे थोड़ी सी काला जीरा या जिसे कलौंजी कहते हैं, ये मैं एक चौथाई छोटी चम्मच डाल रही हूँ, इससे ज़्यादा नहीं डालना है। इसके जगह चाहे तो आप अजवाइन भी डाल सकते हैं। अब हम अच्छे से मिला लेंगे। मोन लगाने के बाद डो आटा जो है इस तरह से मुट्ठी में आनी चाहिए, बंधनी चाहिए, तब हम इसमें पानी डालकर आटे को गूंथ लेंगे। इसमें बहुत ही कम पानी का इस्तेमाल होगा, तो ज़्यादा पानी ना डालें। हमें आटा सेमी सॉफ्ट चाहिए, यानी कि जो डो है हमारा बहुत ज़्यादा कड़ा नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गीला भी नहीं होना चाहिए। आटा रेडी हो गया है, इसे ढक कर दस मिनट के लिए साइड में रख दें। अब हम स्टफिंग के लिए एक मसाला बनाएंगे। छोटी वाली मिक्सर जार में आधा इंच का कटा हुआ अदरक, चार से पाँच हरी मिर्च और पाँच से सात लहसुन की कलियों को छील कर डाल देंगे। बिना पानी डाले हम इसे पीस लेंगे। एक दरदरी सी पीस कर रेडी हो जाएगी मसाला। तो ये देखिए मसाले हमारे पीस चुके हैं, इसे कटोरी में निकाल कर साइड में रखेंगे। अब हम लेंगे एक बड़ी वाली मिक्सर जार। मैं इस स्टफिंग को हरे मटर के साथ बना रही हूँ, तो एक कप मैंने हरे मटर लिया है। मार्केट में हरे मटर मिलने लगी है तो फ्रेश ले सकते हैं या फिर फ्रोजन भी ले सकते हैं। एक छोटी वाली आलू डालेंगे, आलू में स्टार्च होती है तो बाइंडिंग आएगी स्टफिंग में, क्योंकि हम ये चीज़ों को उबाल कर नहीं ले रहे हैं। बिना पानी डाले इसे भी मैंने पीस लिया है। पीस लेने से ये जल्दी से पक जाएगी। और देखिए मैंने इसमें पानी नहीं डाला है और ये कुछ कंसिस्टेंसी इस तरह की है, दरदरी सी। चलिए अब स्टफिंग को बना लेते हैं। पैन में लेंगे एक छोटी चम्मच तेल। तेल के गर्म होने के बाद जीरा डालेंगे आधी छोटी चम्मच। जीरा चटकने के बाद इसमें मैं दो बड़े चम्मच कटी हुई काजू डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है, इसके जगह आप शेंगदाना भी ले सकते हैं। आधा प्याज को बारीक काट कर डालेंगे। प्याज हल्के से भून जाने के बाद जो हमने मसाला पीस कर रखा था हरी मिर्च, अदरक और लहसुन का, वो डालेंगे।
एक मिनट के लिए चलाते हुए इसे भी भून लेंगे, तब हम इसमें आलू और मटर को जो पीस कर रखा था वो ऐड करेंगे। फ्लेम को इस समय लो टू मीडियम पे रखें और चलाते हुए एक से दो मिनट के लिए इसे भून लें। मटर और आलू पानी छोड़ने लगेगा, उसमें ये स्टफिंग थोड़ी सी पकनी शुरू हो जाएगी। अब इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर। अगर आपके पास है तो एक छोटी चम्मच आमचूर पाउडर अभी डाल दे। आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे और इसी के साथ स्वाद के अनुसार नमक भी ऐड करेंगे। नमक डालने के बाद आलू और मटर पानी छोड़ने लगेगा तो धीरे धीरे ये पकनी शुरू हो जाएगी। इसी के साथ आप इसमें एक चौथाई कप पानी भी डाल सकते हैं, क्योंकि हमने इस चीज़ों को पका कर नहीं लिया है, सब्जी कच्ची है तो, तो इसे पकाना बहुत ज़रूरी है। एक से दो मिनट चलाते हुए भुनने के बाद हम इसे ढक देंगे, लो फ्लेम पे चार से पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। अभी आप देख सकते हैं ये जो स्टफिंग है इसमें बाइंडिंग आ चुकी है, आलू पक चुका है, स्टार्च छोड़ने लगा है। तो लास्ट में मैं इसमें नींबू का रस डाली हूँ क्योंकि मैंने इसमें आमचूर नहीं डाला है। आप अगर आमचूर डालते हैं तो आपको नींबू का रस डालने की ज़रूरत नहीं है। फाइनली इसमें थोड़ी सी कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे और फ्लेम को ऑफ करके स्टफिंग को साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। कम खर्चा और कम मेहनत में पफ पेस्ट्री जैसी लेयर समोसे के अंदर देने के लिए मैं यहाँ पर एक मिश्रण बना रही हूँ, जिसके लिए चार छोटे चम्मच मैंने कॉर्नफ्लावर लिया है। अरारोट के नाम से आपको दुकानों में मिल जाएगी। इसमें ऐड करेंगे चार छोटे चम्मच घी। घी के जगह तेल भी आप ले सकते हैं, लेकिन घी से बहुत अच्छी रिजल्ट आती है। अब हम ये दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे बटर रूम टेम्परेचर में आने के बाद कंसिस्टेंसी होती है, कुछ उस तरह की कंसिस्टेंसी में ये रेडी हो जाएगा। ये कम खर्चे में आपके पफ पेस्ट्री के अंदर बहुत ही अच्छी लेयर्स देगी। तो इसे साइड में रखते हैं। हमारा डो भी रेस्ट करते हुए 10 से 12 मिनट हो चुका है। इसे फिर से एक बार मसल लेंगे और इसे रोलिंग पिन में लेकर इसे रोल करेंगे। रोल करने के बाद इसे हमें छोटा-छोटा काट लेना है। अब हम एक छोटे-छोटे पीस डो का लेंगे और इसे फिर से बेलेंगे। लाइक जैसे रोटी बेलते हैं वैसे ही बेलेंगे, लेकिन बहुत ही पतला बेलना है हमें। तो आप इसमें मैदा लगा सकते हैं ऊपर से और इसे बहुत ही पतला बेले। इसीलिए मैंने बोला था कि इसमें अगर आप आ, काला जीरा या अजवाइन ज़्यादा डालेंगे तो इसे जब हम बेलेंगे तो इसमें होल्स पड़ जाएंगे, छेद आएंगे। इसीलिए बहुत ही कम क्वांटिटी में अजवाइन या काला जीरा डालें। अगर नहीं भी डालेंगे तो भी कोई बात नहीं। तो इनमें हमें इसे एकदम पतला बेलना है, एकदम ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए। आप देख रहे होंगे मैं यहाँ पर बेल रही हूँ और ये जो चॉपिंग बोर्ड है ये दिख रहा है ट्रांसपेरेंट होके। आप हाथ में भी लेंगे ना तो आपका हाथ दूसरी तरफ से दिखनी चाहिए, इतनी पतली इसे बेलना है। देखिए तो इस तरीके से हमें ये जो पूरा डो है बना लेनी है, बेल कर तैयार करनी है। फिर हम एक एक करके ये जो पराठे हमने बेल रखा है या रोटी पराठा जो भी कह सकते हैं, तो इसके ऊपर हमारा रेडी किया हुआ मिश्रण लगाएंगे। आधी छोटी चम्मच एक लेयर में आप लगाएं, इससे ज़्यादा नहीं लगानी है। देखिए कुछ इस तरीके से हम इसे फैला देंगे। फिर इसके ऊपर दूसरा रोटी रखेंगे, फिर सेम प्रोसेस को कंटिन्यू करेंगे। ऐसे करने से हमारी जो पेस्ट्री बनेगी या samosa बनेगी उसके अंदर काफ़ी सारे लेयर्स आएंगे और एकदम पफ पेस्ट्री जैसी रेडी होगा। आप अगर बेक करते तो आप अगर डाइट कॉन्शियस हो तो बेक करके खा लीजिए, तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा हेवी भी नहीं होगा और बहुत ही टेस्टी पेस्ट्री का आप मज़ा ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए सारी लेयर्स हमारी कंप्लीट हो चुकी है। लास्ट वाली रोटी के ऊपर नहीं लगानी है हमें मिश्रण को, और इसे टाइटली रोल करेंगे और बहुत ही हल्के हाथ से इसे फैलाएंगे, यानी कि थोड़ा सा इसे खींचना है, लेकिन इसके लेयर्स के साथ छेड़छाड़ी नहीं करनी है। बहुत ही हल्के हाथ से इसे रोल करें। और अब हम इसे छोटे-छोटे पीस में काट लेंगे। आपको जितनी बड़ी बनानी हो samosa उतने साइज़ के आप काट सकते हैं। मैं नॉर्मली आधा इंच के इसमें काट रही हूँ। और देखिए काटते समय ध्यान रखें, शार्प नाइफ ले और ऐसे आगे पीछे करते हुए काटे। एकदम से आप अगर दबा कर काटेंगे तो इसकी लेयर्स ख़राब हो जाएगी। मैं इसे काट रही हूँ, आप देख सकते हैं इसकी लेयर्स में कोई छेड़छाड़ी नहीं हो रही है। आप अगर टाइम है आपके पास तो इसे थोड़ी देर के लिए 10 से 15 मिनट के फ्रीज में रख दें, उसके बाद बनाइए और भी अच्छा बनेगा। तो चलिए अभी तो मैं तुरंत इसे बनाकर दिखा रही हूँ आपको। अभी फिर से थोड़ी सी मैदा लगाएंगे और हल्के हाथ से इसे बेल लेंगे। अब की बार हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है। ये देखिए इसे मैंने बेल लिया है। अब हम इसके ऊपर स्टफिंग रखेंगे। स्टफिंग एक चम्मच जितना रख सकते हैं। थोड़ी सी पानी लगाएंगे किनारों में, एडजस्ट में, जिससे ये चिपक जाएगी, और इसे फोल्ड करेंगे। आप इसको ट्रायंगल शेप में बना सकते हैं और रेक्टेंगल शेप में बना सकते हैं, या फिर आपको कोई डिज़ाइन करनी हो तो भी आप कर सकते हैं। मैं नॉर्मली इसे गुजिया के शेप में दे रही हूँ और फिर एडजस्ट को काट कर एक ट्रायंगल शेप में इसे बना दूँगी। ये देखिए कुछ इस तरीके से। अब हाथ से चाहे तो थोड़ी सी डिज़ाइन करें या फिर एक फोक ले, फोक के मदद से एडजस्ट को इस तरीके से डिज़ाइन दे दे, एक अच्छी लुक आ जाएगी। तो ये एक ट्रायंगल शेप की samosa बन चुकी है, इसे साइड में रखते हैं। अब मैं एक और बेल कर दिखाती हूँ, उसे मैं रेक्टेंगल शेप में बनाऊंगी, जैसे पेस्ट्रीज वगैरह मिलती है।
तो बस सेम उसी तरीके से इसे भी बेल लेंगे और स्टफिंग रखेंगे, लेकिन इसे हम बेलने के बाद स्क्वायर शेप में काट लेंगे। बेलते समय बहुत ही हल्के हाथ से बेले, एकदम से प्रेस ना करें, नहीं तो इसकी लेयर्स ख़राब हो सकती हैं। ये देखिए, अब इसमें थोड़ी सी स्टफिंग रखेंगे और इसे फोल्ड करेंगे। और किनारों में पानी लगाना बहुत ज़रूरी है, अगर नहीं लगाएंगे तो तेल में जाकर ये खुल सकता है। तो बस इस तरीके से आपको बना लेनी है। अब चलिए इसे फ्राई करते हैं। तो यहाँ पर पैन में मैंने तेल गरम कर लिया है। बहुत ज़्यादा गरम तेल में हमें इसे फ्राई नहीं करना है। कम गरम तेल में मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई करें, या फिर तेल गरम हो गई हो तो फ्लेम को बंद कर दे, फिर इसे डालें। तो कुल मिला के हमें कम गरम तेल में और मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा तेल अगर ठंडा होगा तो भी अच्छा नहीं बनेगा, बहुत ज़्यादा गरम तेल में भी फ्राई करेंगे तो जल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर सी सुनहरी कलर आनी शुरू हो गई है इसमें, और इसकी लेयर्स भी काफ़ी अच्छे से खुल चुके हैं। और जब कुछ इस तरीके की कलर आ जाए तब इसे निकाल दें। बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है। इनके साथ आप इसे बेक करना चाहते हैं तो जैसे केक बेक करते कढ़ाई में उसी तरीके से कर सकते हैं, कई बार मैंने शेयर की है। या फिर अवन में बेक करना चाहते हैं तो प्री हीटेड अवन में 180 डिग्री सेल्सियस पे 20 मिनट्स के लिए बेक कर सकते हैं। सबकी अवन की टेम्परेचर अलग होती है, तो आप अपने अवन के टेम्परेचर के हिसाब से भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो लीजिए तैयार है puff pastry samosa. इसमें पफ पेस्ट्री का भी मज़ा है, samosa का भी मज़ा है। एक ही रेसिपी में दो दो मज़ा आप ले सकते हैं। तो ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, कमेंट करके अपना फीडबैक देना ना भूलें। अब ये पेस्ट्री को मैं तोड़ कर दिखाती हूँ, देखिए कितनी क्रिस्पी और कितनी क्रंची बनी है। तो अगर आज की रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल में न्यू आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.